नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, हेलो दोस्तों, आप सुन रहे हैं मेरी यानी अनामिका की आवाज़ biography and real life story पर। हिंदी सिनेमा के सुनहरे दौर के बेजोड़ कलाकार डी के sapru की पहचान उनकी आवाज़ से थी। इंडस्ट्री में उनका रोब था, फिर भी उनके बच्चों को यहाँ संघर्ष करना पड़ा, पर संघर्ष से ही सफलता मिलती है। उनके छह में से दो बच्चों ने पिताजी के कदम पर चलने की खूब कोशिश की और काफी देर बाद वे दोनों ऊंचाई तक पहुंच पाए। डी के sapru की बेटी priti sapru पर हमने अलग से वीडियो बनाई थी, जिसकी लिंक वीडियो के अंत में मिल जाएगी। इस वीडियो में हम priti sapru के बड़े भाई tej sapru की जीवनी पेश करने वाले हैं। tej sapru का जन्म पाँच अप्रैल उन्नीस सौ पचपन को मुंबई में हुआ था। उनके पिताजी डी के sapru से आप लोग परिचित हो ही, पर उनकी माताजी हेमावती के बारे में कोई नहीं जानता। वो तीस और चालीस के दशक की अभिनेत्री थी। उन्होंने चालीस के दशक में चरित्र भूमिकाएं निभाए थे। मशहूर अभिनेता Jeevan भी sapru परिवार के रिश्तेदार थे। tej sapru को प्रीति और रीमा के अलावा दो छोटे भाई आर्यमन और विशाल भी हैं। बांद्रा के एक बड़े से बंगलों में वे सब रहते थे। पर एक दिन डी के sapru ने एक फिल्म का निर्माण करने के लिए किसी से पैसे उधार लिए। दुर्भाग्य से वो फिल्म बंद हो गई और डी के sapru को अपना बंगला बेचना पड़ा। उसके बाद डी के sapru अपने परिवार को लेकर जुहू आ गए। tej sapru कहते हैं कि उन्होंने बचपन में डी के sapru को अच्छी तरह से समझा था। वे एक शांत स्वभाव के इंसान थे। उनकी आवाज़ बड़ी बुलंद थी, पर वे बड़े प्यारे इंसान थे। तेज बताते हैं कि वे उनके साथ सेट जाया करते थे। उन्नीस सौ तिरसठ या चौंसठ के साल में डी के sapru शहीद नामक फिल्म कर रहे थे, जिसमें वे हुतात्मा भगत सिंह के पिताजी का रोल कर रहे थे। मनोज कुमार मुख्य किरदार में थे और उन्हें भगत सिंह के छोटे भाई की ज़रूरत पड़ी। डी के sapru ने अपने बेटे तेज से वो किरदार करवाया और इस तरह tej sapru की पहली फिल्म उन्नीस सौ पैंसठ में रिलीज हुई, जिसमें उनके दो शॉट थे। डी के sapru अपने सारे बच्चों को एक्टर बनाना चाहते थे, पर tej sapru का रुझान खेल की तरफ था। क्रिकेट और बैडमिंटन जैसे खेलों में उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया था। बतौर बैडमिंटन खिलाड़ी वे स्टेट लेवल तक पहुंचे थे। इसके अलावा वे क्रिकेट भी खेलते थे। उस वक्त के बॉम्बे टीम के लिए उन्होंने कुछ मैच खेले थे। जब उन्होंने जेवियर्स कॉलेज में एडमिशन लिया तब सुनील गावस्कर आखिरी साल में थे। वे दोनों मिलकर प्रैक्टिस करते थे। खेल के साथ तेज अपने कजिन भाई Kiran Kumar के साथ शूटिंग सेट पर भी जाते थे, पर डी के sapru नहीं चाहते थे कि उनका बेटा स्पोर्ट्समैन बने। tej sapru भी खुददार किस्म के इंसान थे। उन्होंने यूनियन बैंक में नौकरी करना शुरू किया। वे सुबह कॉलेज जाते थे और दोपहर को बैंक जाते थे।
उन्होंने अपने पिताजी का संघर्ष देखा था, वो बड़ा बंगला भी देखा था जिसका हॉल उनके उस वक्त के घर से दो गुना बड़ा था। पिता डी के sapru किसी से इस बात का जिक्र भी नहीं करते थे। इस वजह से tej sapru कभी भी अपने पिता से पैसे नहीं मांगते थे। उन्हें ये तो पता नहीं था कि वे अपने जीवन में क्या करेंगे, पर उन्हें अपने पिता के लिए खुद को बनाना था। tej sapru का फिल्मी जीवन शुरू होने के पीछे उनके जीजा राकेश नाथ का बड़ा योगदान था। उन्नीस सौ अठहत्तर के साल में तेज बैंक में ही थे। एक दिन राकेश उनसे मिलने आए। बोले कि कोई तो रविकांत नगैच नामक डायरेक्टर है, मिथुन दा और रंजीता के साथ बड़ी फिल्म बना रहे हैं, उन्हें क्रिश्चियन लुक वाला एक कलाकार चाहिए। राकेश ने तेज से उनसे मिलकर आने को कहा। उस दिन वे दोनों रविकांत से मिलने गए, पर तेज ने अपना सरनेम किसी को नहीं बताया क्योंकि उन्हें डर था कि अगर उन्हें काम नहीं मिला तो डी के sapru का नाम खराब होगा। डायरेक्टर रविकांत ने तेज को देखा और पहला सवाल किया, एक्टिंग के बारे में जानते हो? तेज ने ना बोल दिया। एक्शन कर सकते हो? तेज ने कहा कि वो मेरे से बेहतर कोई नहीं कर सकता। रविकांत ने कुछ सेकंड के लिए तेज के चेहरे की तरफ देखा और बोले, मैंने तुम्हें साइन कर लिया है, कल आ जाना कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करने के लिए। तो इस तरह से tej sapru को सुरक्षा इस फिल्म में अभिनय करने का मौका मिला। अगले दिन जब तेज उस डायरेक्टर से मिलने आए तब उन्होंने उनसे सरनेम पूछा। उस डायरेक्टर को जब पता चला कि तेज डी के sapru के बेटे हैं तो वो चौंक गए। शूटिंग शुरू हुई और tej sapru का पहला शॉट अपने चाचा Jeevan के साथ था। उन्नीस सौ उनासी में सुरक्षा फिल्म थिएटर में लगी और पहले ही दिन सुपरहिट हुई। ढेर सारे हफ्ते हाउसफुल थे। दुर्भाग्य से उसी साल में डी के sapru की तबीयत बिगड़ गई। वो पूरा साल डॉक्टरों के इर्द गिर्द बीता। तेज की बड़ी बहन प्रीति का भी फिल्मी सफर शुरू हो चुका था। तबीयत बिगड़ने से पहले डी के sapru ने चेतन आनंद की कुदरत फिल्म साइन की हुई थी। D K Sapru shooting schedule postpone नहीं करना चाहते थे। बिगड़ी हुई हालत में भी वे कश्मीर गए और शूटिंग करके आए। दुर्भाग्य से नवंबर का महीना लगने के बाद उन्हें टाटा मेमोरियल अस्पताल में एडमिट करना पड़ा। ठीक लक्ष्मी पूजन के दिन डी के sapru गुजर गए। tej sapru ने इस किस्से को कुछ इस तरह बताया, जब उनके बॉडी में कैंसर डिटेक्ट हुआ तब टाटा मेमोरियल अस्पताल में उस कैंसर को निकाला गया। पिताजी डिस्चार्ज होने वाले थे पर गवर्नमेंट छुट्टी थी, इस कारण से अस्पताल के लोगों ने अगले दिन आने को कहा। फिर अचानक सुबह सुबह अस्पताल से कॉल आया और हमें अस्पताल बुलाया गया। मैंने जैसे ही उनके रूम का दरवाज़ा खोला तो देखा कि पिताजी दरवाजे की तरफ देख रहे थे।
मुझे वहाँ के लोगों ने बाहर भेज दिया। शायद उस वक्त वे जिंदा नहीं थे। वो मेरे जीवन का सबसे बुरा दिन था जिसे मैं कभी नहीं भूल सकता। अक्सर लोग अपनी माँ के फ़ैन होते हैं, पर मैं अपने पिता का फ़ैन हूँ। डी के sapru का देहांत उनके बच्चों के लिए एक लकीर की तरह साबित हुई। ये लकीर इस कारण से बनी क्योंकि उस साल वे किसी फिल्मकार से मिले नहीं। अस्पताल में आना जाना जारी था और सुरक्षा के हिट होने के बाद भी कोई फिल्मकार उनके पास आया नहीं। सौभाग्य से उन्हें कोबरा और एहसान आपका जैसी फिल्में मिली। इसके बाद फिल्मकार उन्हें विलन वाले किरदार करने को बोलने लगे। वैसे भी तेज के पास कोई फिल्म नहीं थी, इस कारण से वे खलनायक बन गए। शायद ये उनके जीवन की बड़ी भूल थी, क्योंकि ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि अगर पिता खलनायक थे तो बेटे को भी खलनायक बनना चाहिए। tej sapru की आंखें बिल्कुल पिता की तरह थी। शायद इस कारण से भी फिल्मकारों ने उन्हें खलनायक बना दिया होगा। पर अगर आप देखोगे तो पता चलेगा कि ऐसे भी कलाकार थे जिनका फेस नायक बनने लायक नहीं था, पर बतौर नायक उनकी फिल्में बहुत चली थी। ऐसे में tej sapru के पास अच्छी शक्ल थी और आवाज़ भी अच्छी थी। उन्हें हमेशा नायक वाले किरदार निभाने चाहिए थे, पर किस्मत को कुछ और मंजूर था। पर कहते हैं ना कि भगवान जितना झोली में डालता है उतने में इंसान को संतुष्ट होना चाहिए। tej sapru हो या उनकी बड़ी बहन priti sapru, वे संतुष्ट लोग हैं। उन्हें इस बात का अफसोस नहीं है कि वे कभी हिंदी सिनेमा में लीड एक्टर बन नहीं पाए। पर हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि priti sapru पंजाब की सुपरस्टार अभिनेत्री थी और tej sapru ने भी लगभग तेरह भाषाओं में काम करते हुए तीन सौ से भी अधिक फिल्में की हैं। tej sapru बताते हैं कि उन्होंने एक्टिंग कभी सीखी नहीं थी, वे तो बस पिताजी के साथ सेट पर जाते थे। क्योंकि उन्हें एक्शन सीक्वेंस करना पसंद था, इसीलिए वे तीन सौ से भी अधिक फिल्में कर पाए। एक एक्टर के लिए इससे बड़ा सौभाग्य कुछ और हो नहीं सकता। tej sapru के पारिवारिक माहौल को देखा जाए तो पता चलेगा कि उन्होंने rekha की सौतेली बहन धनलक्ष्मी से शादी की थी, जिनसे उन्हें आकांक्षा नाम की बेटी हुई। आज के दौर में भी tej sapru अपने पिता की तरह उतने ही जोश के साथ काम कर रहे हैं। तो मैं थी आपकी अनामिका। मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।